The neglect of effective education. Why is effective education neglected in the school systems? Effective education जो है वो वाज़ेह तौर पर स्कूल्स में नज़र क्यों नहीं आती? इसकी मुख्तलिफ़ वजूहात हैं। इसकी एक बुनियादी वजह जो है वो ये है कि आम तौर पर यह समझा जाता है कि जो इफ़ेक्टिव एजुकेशन है शायद इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत ही नहीं है। So there is a traditional neglect of effective education. The concept is just not there. हमारा यह ख्याल है, आम तौर पर यह होता है कि इस पर तवज्जो देना जो है वो स्कूल की ज़िम्मेदारी नहीं है। So there is a traditional neglect as far as effective education is concerned. हम ये देखते हैं कि स्कूल्स में तवज्जो जो है वो सिर्फ और सिर्फ जो है वो तदरीस को दी जाती है। हम ये चाहते हैं कि स्टूडेंट्स को पढ़ाएं, वो इम्तहानात दें, बेहतर ग्रेड्स लाएं और अगली क्लास में चले जाएं, और इसी को हम स्कूलिंग कहते हैं। लेकिन स्कूलिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो टोटलिटी में लेना बेहद ज़रूरी है और उसमें जो इफ़ेक्टिव एलिमेंट्स हैं उनको शामिल करना बहुत ज़रूरी है। सो, पहली बात तो ये है, पहली वजह तो ये है कि एक ट्रेडिशनल, एक वाज़ेह तौर पर इस चीज़ को निगलेक्ट किया जाता है और इसको इतना अहम तसव्वुर ही नहीं किया जाता और ये सोचा जाता है कि ये काम करना स्कूल की ज़िम्मेदारी नहीं है। इसके अलावा एक अदर जो है वो मिसकंसेप्शन जो है वो ये है कि इमोशंस जो हैं they are not to be dealt in the school. इसका मतलब ये है कि इमोशंस जो हैं इनको स्कूल में जो है वो डील करना स्कूल वालों की जिम्मेदारी नहीं है। They have to be dealt at home. Again this is a misperception. Emotions have to be dealt in school because when a child enters school, again he or she is interacting with human beings, and where there are human beings there is an interplay of emotions. तो वहाँ पर इमोशनल हैंडलिंग जो है बहरहाल स्कूल की जिम्मेदारी है, टीचर की जिम्मेदारी है, एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ की जिम्मेदारी है और घर पे पेरेंट्स की जिम्मेदारी है। तो इमोशंस जो हैं वो घर में भी उनका जो है वो इदराक है और स्कूल में भी है। हमारा ये ख्याल है कि जो इफ़ेक्टिव एजुकेशन है उसको स्कूल में फॉर्मली इंट्रोड्यूस किया जाए और स्कूल में तमाम स्टेक होल्डर्स को ये बताया जाए कि इसको उन्होंने तदरीसी अमल के साथ लेकर चलना है। अगेन ये एक मिसपरसेप्शन है कि स्कूल की जिम्मेदारी नहीं है कि वो इसको डील करे। We need to come out of this misperception and we need to consider it as a very important element to integrate in the school proceedings. इसके अलावा एक और इसकी वजह यह है कि ख्याल ये किया जाता है कि there may be a fear of indoctrination, जिसका मतलब ये है कि ज़बरदस्ती बाज़ औक़ात ख़यालात जो हैं उनको स्टूडेंट्स के ऊपर जो है वो उसको कहा यह जाता है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो ये बात करें, तो हम ज़बरदस्ती जो है वो सोचा ये जाता है कि अगर हम इफ़ेक्टिव एजुकेशन को ले आएंगे तो हम बाज़ औक़ात बच्चों से कोई काम ज़बरदस्ती करवाना चाहते हैं।
हम ये ज़बरदस्ती ये कहना चाहते हैं कि आप स्माइल करें या ज़बरदस्ती ये कहना चाहते हैं कि दूसरों का ख्याल रखें या ना रखें। तो जो ज़बरदस्ती का एलिमेंट है वो भी आ जाता है, हालांकि ये बात इसके बरक्स है। हम ये कह रहे हैं कि अफेक्टिव एलिमेंट जो है उसको लेकर आएं ताकि उससे जो है बेहतर जो है वो सोशल इमोशनल लर्निंग हो सके, बेहतर तौर पर स्टूडेंट्स जो हैं वो क्लासरूम में जो है वो सोशल इमोशनल और इंटरपर्सनल लर्निंग के तहत चल सकें, ताकि अल्टीमेटली इसका जो इफ़ेक्ट है वो उनकी तालीमी कारकर्दगी के ऊपर होता है। यह ख्याल गलत है कि इसका इसके लाने से या इसकी शमूलियत से हम बच्चों से कोई काम ज़बरदस्ती कराना चाहते हैं। तो this is a misperception that again needs to be checked. इसके अलावा देर इज़ अ मिसपरसेप्शन कि जो स्कूल्स हैं उनका काम सिर्फ और सिर्फ कॉग्निटिव नीड्स को मीट करना है। ये ख्याल बुनियादी तौर पर गलत है। कॉग्निटिव नीड्स जो हैं वो तो होती ही हैं और स्कूल का यह ख्याल है कि अगर कॉग्निटिव नीड्स को मीट कर लिया तो जो अफेक्टिव नीड्स हैं वो ऑटोमेटिकली फॉलो करेंगी। ये ये बात भी गलत है। The school responsibility is to meet the cognitive needs, there is no doubt about that. But the misperception comes when we think that cognitive needs are met and then automatically affective needs are also met. We need to separately deal with the affective needs. And one way that we can deal with it is to smoothly integrate the two systems in the school. तवज्जो इस चीज़ पर देनी चाहिए कि दोनों की इंटीग्रेशन कैसे की जाए, ना कि ये समझा जाए कि अगर एक एलिमेंट पर तवज्जो दे दी तो दूसरा जो एलिमेंट है वो ऑटोमेटिकली उसको फॉलो करेगा। ये एक गलत ख्याल है।